दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आपने कहावत सुनी है कि जब भगवान किसी को देता है तो छप्पड़ फाड़ कर देता है और जब लेता है तो चमड़ी उधेड़ लेता है। यानी कुदरत ऐसा माहौल बना देती है, हालात ऐसे माहौल बना देती है कि पासा अपने आप ही पलटता नजर आने लगता है। दोस्तों, haryana विधानसभा के चुनाव की घोषणा के साथ ही भाजपा और कांग्रेस में इस बार सीधी टक्कर होने जा रही है और कोई माने या ना माने, जो हालात हैं, चुनावों का पलड़ा कांग्रेस की तरफ झुकता नजर आ रहा है और लगता ऐसा है कि haryana के वर्तमान सीएम नायब सैनी जी भी शायद haryana में भाजपा की नैया पार ना लगा पाए। हालांकि haryana में भाजपा के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी मनोहर लाल जी के समय में ही थी, उसको दबाने के लिए, कम करने के लिए पिछड़े समाज के नायब सैनी जी को भाजपा हाईकमान ने haryana का मुख्यमंत्री बनाया और उन्हीं के नेतृत्व में लोकसभा चुनाव लड़ा गया। लेकिन दोस्तों, उस सब के बावजूद कांग्रेस 9 सीटों पर लड़ी और 5 में जीतने में कामयाब रही। एक सीट उनके सहयोगी आपके उम्मीदवार को दी। अब सवाल ये पैदा होता है कि लोकसभा चुनाव में कांग्रेस 5 सीट जीत गई और लोकसभा चुनावों तक किसी हद तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जादू चल रहा था, और बड़ी संख्या में न केवल haryana बल्कि पूरे देश में भाजपा को 2000 के चुनाव में भी मोदी जी के नाम पर वोट पड़े। लेकिन दोस्तों, अब हालात बिल्कुल बदले हुए नजर आते हैं। इस बार कहा जा रहा है कि haryana में मोदी जी का भी जादू नहीं चलेगा और कुछ नेता भाजपा के तो दबी जवान ये भी दावा कर रहे हैं कि वो मोदी जी को चुनाव के प्रचार में अपने लिए बुलाना ही पसंद नहीं करेंगे कि उनके आने से वोटें बढ़ने के बजाय घट सकती। तो दोस्तों, जब 2024 के चुनाव में काफ़ी हद तक मोदी जी का जादू चल रहा था, उसके बावजूद कांग्रेस को जब 10 सीटों पर यानी टोटल मिलाकर लोकसभा चुनावों में 46% वोट मिले, जिसमें चार परसेंट, बयालीस परसेंट कांग्रेस के और 4% आप पार्टी के, और भाजपा पिछड़ गई। लेकिन अब सवाल पैदा होता है कि जो 2019 के जो चुनाव हुए थे उसमें 90 में से bjp को 40 सीटें मिली थी, यानी वो बहुमत से 6 सीटें दूर रह गई थी और उसका वोट शेयर था छत्तीस दशमलव पाँच प्रतिशत। छत्तीस दशमलव पाँच प्रतिशत से उसे 40 सीट मिली और कांग्रेस को 31 सीटें मिली थी, उसको अट्ठाईस दशमलव एक प्रतिशत वोट मिले थे। लेकिन दोस्तों, लोकसभा चुनावों में कांग्रेस का वोट प्रतिशत बढ़कर 42% हो गया, या उसे 46 मान लीजिए, तो आंकड़ों में ही भाजपा सीधे-सीधे हारती दिखाई दे रही है। हालांकि jjp को 10 सीटें मिली, 90 में से 10 सीटें jjp ने दी थी दुष्यंत चौटाला के नेतृत्व में जो चुनाव लड़ा गया, और उसने अच्छा प्रदर्शन किया। 14.8% वोट जजपा को मिले, जबकि इनेलो को मात्र एक सीट मिली और 2.4% वोट मिले। तो हम आंकड़ों की बात कर रहे हैं, तो ये तो आंकड़ों के आधार पर कांग्रेस को बढ़त सीधे-सीधे दिख रही है। और इसके अलावा जितने भी अभी ओपिनियन पोल आए हैं या सर्वे आए हैं, वो भी कांग्रेस को बढ़त दिला रहे हैं, भाजपा को पीछे दिखा रहे हैं। एक सर्वे में कांग्रेस को उनतालीस से अड़तालीस थे, एक सर्वे में कांग्रेस को तिरपन सीटें थीं और और कुछ सर्वे आ रहे हैं उसमें और ज़्यादा भी सीटें बताई जा रही हैं। तो ये तो आंकड़े कांग्रेस के हक में दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा इनेलो का कमजोर होना, जजपा का कमजोर होना कांग्रेस के लिए वरदान साबित हो रहा है। यानी जो haryana में सबसे ज़्यादा जो प्रतिशत है जाटों का है, जो 22 प्रतिशत के आसपास बताया जाता है, उनमें से मैक्सिमम जाटों का वोट इनेलो को या ओम प्रकाश चौटाला की परिवार को जाता था। लेकिन दोस्तों, चौटाला परिवार में फूट के कारण, बिखराव के कारण और वो सारा वोट मैक्सिमम जाट समुदाय कांग्रेस और हुड्डा के तरफ मुड़ गया है। और मैं पहले भी कई वीडियोस में बता चुका हूं कि देश का जो 20 प्रतिशत से अधिक दलित है, उसका भी बड़ा हिस्सा कांग्रेस की तरफ चला गया है। उसके कई कारण हैं। राहुल गांधी के विचार, दलितों पिछड़ों के प्रति उनकी सोच, कांग्रेस का राष्ट्रीय अध्यक्ष का दलित होना, haryana में कांग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष दलित होना, haryana में कुमारी शैलजा का दलितों की बड़ी नेता होना और एक सफल नेता होना, ये भी कारण कांग्रेस को मजबूती दिलाते हैं। हालांकि बसपा और इनेलो का जो समझौता हुआ है, तो लोग कुछ कह रहे हैं कि दलित उधर जा सकता है, लेकिन दोस्तों दलित अब सियाणा हो गया है, वो अपना भला बुरा सोचता है और वो ये मानकर चल रहा है कि बसपा और इनेलो बेशक पाँच दस सीटें ले भी जाएं, लेकिन सत्ता में नहीं आने वाले हैं। इसलिए मैक्सिमम जाट और दलित कांग्रेस के फेवर में जाने वाले हैं। और कुछ काम सरकार ने या चुनाव आयोग को कह सकते हैं कि चुनाव आयोग ने भी भाजपा के हाथ बांध दिए हैं। आप सोचेंगे चुनाव आयोग ने कैसे हाथ बांध दिए? दोस्तों, उसका कारण है कि सैनी जी ने प्रदेश की जनता का गुस्सा शांत करने के लिए जो विकास कार्य न होने से नाराज थी, प्रदेश की जनता की समस्याओं के हल न होने से वो नाराज थी। पिछले दस सालों में भाजपा सरकार द्वारा काम कम किए गए, पेपरों में घोषणा ज़्यादा की गई, इससे भी जनता नाराज थी। लेकिन जिस तरीके से ताबड़तोड़ घोषणाएं नायब सैनी जी ने की प्रदेश की जनता को लुभाने के लिए और एंटी इनकम्बेंसी को ख़त्म करने के लिए, और वो कुछ कराने की कोशिश कर रहे थे, ज़्यादा कुछ तो नहीं हो पा रहा था ज़मीनी उस पर स्तर पर, लेकिन उनकी घोषणा को कुछ तो असर हो रहा था। और यदि ये एक महीना पहले चुनाव आयोग haryana में समय से एक महीना पहले चुनावों की घोषणा नहीं कर देता तो हो सकता है कि नायब सैनी प्रदेश की जनता का भाजपा के प्रति गुस्सा और एंटी कम एंटी इनकम्बेंसी कुछ हद तक कम करने में कामयाब होते। तो ये भी कारण बताया जा रहा है कि भाजपा को इससे घाटा haryana में होने जा रहा है। और नायब सैनी ने खुद एक पत्रकार सम्मेलन में माना है कि उन्हें बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि अचानक चुनाव आयोग समय से पहले haryana में चुनावों की घोषणा कर देगा। और भाजपा के अंदरूनी सूत्रों का भी दावा है कि जल्दी चुनाव होने से भाजपा को घाटा होना तय है और कांग्रेस को इसका लाभ मिलेगा, क्योंकि कांग्रेस तो पहले से ही तैयार बैठी है। एक और बात है कि कांग्रेस हाईकमान ने ये जो गुटबाजी थी, सैलजा गुट और हुड्डा गुट, उसको भी कंट्रोल करने का काम किया है। अब दोनों गुट किसी के खिलाफ कोई बयानबाजी नहीं कर रहे हैं। हालांकि अंदर खाने तो सब जगह होती है, भाजपा में भी है, भाजपा में अंदर खाने बहुत गुटबाजी है, लेकिन उतनी उस सतह पे या मीडिया में दिखाई नहीं देती जितना कि प्रदेश कांग्रेस में वो फूट नजर आती है। लेकिन जब माहौल कांग्रेसी हक में बना है, कांग्रेस हाईकान, हाईकमान मजबूत हुआ है तो उन्होंने इस गुटबाजी पर भी कंट्रोल करने का काम किया है। तो दोस्तों, जो मैंने आपसे बातचीत की और कारण बताए और जो ओपिनियन पोल आ रहे हैं, सर्वे आ रहे हैं, लोकसभा चुनावों के आंकड़े हैं, उन सबसे तो कांग्रेस का पलड़ा भारी दिखाई देता है। वो बात अलग है दोस्तों, जिस दिन चुनाव परिणामों की घोषणा होगी, हकीकत तो सबके सामने तभी आएगी, कौन कितने पानी में है, किसकी सरकार बनने जा रही है। नायब सिंह सैनी भाजपा के लिए तिगड़ी लगाएंगे, यानी तीसरी बार भाजपा को सत्ता में ला पाएंगे, या कांग्रेस का सूखा दस साल बाद खत्म होगा। तो दोस्तों, ये थे मेरे आज की स्टोरी, मुद्दा कि आने वाले चुनावों में किसका पलड़ा भारी है। तो दोस्तों, देखते रहिए Desh Rojana. मिलते हैं कल फिर नए मुद्दे के साथ। नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।